हर पेरिंट और टीचर हर समय हर बच्चे को एक ही बात कहता है बेटा पढ़ाई में ध्यान दो, एक्जाम्स में अच्छे मार्ग्स लाने हैं लेकिन हर बच्चा युनीक होता है, स्पेशल होता है तो क्या हर बच्चे पे एक ही बात लागू हो सकती है? एक नैशनल करिकिलम से ज्यादा जरूरी है कि हम हर बच्चे के लिए एक युनीक करिकिलम डिवाइस करें इसी कोशिश के साथ हमने बनाया है ये शो जहां मा, बाप, एक्सपर्ट्स और मैं मिलकर बात करेंगे कुछ ऐसे ही पेचीदा मुद्दो पर वेलकम टू परवरेश, मैं हूं मिनी माथुर अगर हम सब के पास सिर्फ काम करने के लिए है और इसके अलावा प्ले आक्टिविटी कुछ भी नहीं है तो लाइफ बहुत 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 हो जाती है ऐसा ही बच्चों में साथ भी होता है अगर सिर्फ पढ़ाई हो, कुछ भी खेलना हो, तो इट में एक सब बहुत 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 होती है हर पैरेंट चाहता है कि उसका बच्चा पढ़ाई में माहिर हो, क्योंकि माक्स नहीं आएंगे तो नौक्री कैसे मिलेगी, पैसा कैसे कमाया जाएगा तो आपका जाक या जेल बिलकुल भी डलना हो, इसलिए आज वे गुए बियॉंड दे करिकिलम, यानि किताबों से आगे जहां और भी हैं तो आईए पहले मिलते हैं अपने आज के highly qualified child experts से, डॉक्टर आनन शान्डेलिया फर मुंबाई और 36 गर से डॉक्टर पुखराज पाफना, वेलकम डॉक्टर्स तेंक यू डॉक्टर साब, पूरे बेश में एक सही होती है कि पढ़ोगे, लिखोगे तो बनोगे नवाब, और खेलोगे, कुदोगे तो हो जाओगे खराब इसमें आपके हिसाब से कहां तक सच्चाई है, डॉक्टर साब यह उस जमाने की बात थी, जब यह कहा जाता था कि हम ऐसी कुल किताबें काबिले जबती समझते हैं, जिन्हें पढ़कर के लड़के बाप को खबती समझते हैं क्या बात है? बहुत जमाने की बात थी, अब समय बदल गया है, लेकिन फिर भी माबाप की इच्छा ये होती है, कि मेरा बच्चा जितना जल्दी हो सके कमाना शुनू कर दे, तो वो सिर्फ दो ही एजंडा होता है माबाप के पास, पढ़ो लिखो और खाओ पियो, आप देखिए, खेल के म कितना माइने रखती है, मेरे हसाब से पढ़ाई से जादा इन चीजों से जादा फरक पड़ता है, और मेरे अनुभव में, जब मैं मेडिकल कॉलेज में था, जो टॉपर्स थे, उनके बारे में तो कुछ जानता ही नहीं हो, बीच साल हो गए, वो कह हैं, क्या कर रहे हैं, तो कुछ मालूम ही नहीं है, तो आप बैक बंचर दॉक्टर थे? बीच में था, मैं तो इसके बारे में तो हमें बहुत सारी अभी और बात करनी है, लेकिन अब हमारी एक्सपर्ट पैनल में एक और एक्सपर्ट का इजाफा होने वाला है, जोईनिग अस नाओ, जोईनिग अब्लविफाइ ब्लाक बेल्ट इन शिक्सिगमा जो कि एक किसम की कॉलिटी सर्टिकेशन है, अब हैद हटनर होनाव वर्क्स फोम, सो लेट वेलकम अलवली मदर, अनुपरमा कपूर अनुपरमा, डॉक्तर शंडिल्या और श्चिछ बाफना, जो हमारी मदद कर रहे हैं आज इस बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक में, अनुपरमा, ये बताए कि आपके जो जो शिक्सिगमा कॉंसेट हैं, ये अंगत की परवदिश में भी आपको मदद करते हैं या इस रिस अनुपरमा, जो हमारी में इस बाफना शिक्सिगमा की आपको में इस बाफने बच्चों के साथ उनमें आप शायद किसी हद तक लागू कर सकते हैं अंगत की थोड़ी इंक्लिनेशन है आउट्डोर की, so he's very young to select anything himself, so what I do is I try and guide him to certain things, for example sports or any other extra curricular and I help him कि जितना तक हो से कोशिश करती हूं कि एक interest developed करा रहे, उसके आगे जहां में उसका interest होता है, वहां पे मैं उसके थाइप करती हूं, so it's like a mutual process, of course I have to introduce him to it. पर रॉपसाब किस एज पे बच्चा तयार हो जाता है यह decide करने के लिए कि यह उसकी inclination है या recognize करने लगता है कि उसका talent एक particular field में या extra activity में है? तया, unless आप अनुभव लें, unless you experiment and see what your child's abilities are, it's very difficult to say when he's ready. तो यह तो समय ही decide करेगा और जितना जल्दी आप शुरू कर सकें, explore करना, उनको किताबी कीड़ों से निकाल, बने रहने से निकाल के उनको दुनिया दिखाएं, तो दुनिया दिखाएं, तो they'll be able to pick up. I don't think आज़कल के बच्चे खुद भी किताबी कीड़ों से निकाल के बनना चाते हैं, उनके आसपास इतनी अक्तिवटीज हो रही हैं कि वो खुद चाहते हैं कि वो खुद चाहते हैं कि वो खेले और जितना हो सके करें, चाहिए वो आट क्लास है या या फूजिक क्लास है जिसके प्रती एस्पोस करते हैं, तो इसमें क्या आपको लगता है कि थोड़ी पेरेंटल पुशिंग होती है या ये नाच्रल बात? यह है कि हम कुछ चीजा है बच्चों के चॉइस पर छोड़ें, वो चेंज कर सकते हैं, अपनी होबीज, अपनी अप्टिविटीज चेंज कर सकते हैं, लेकिन वो जहां हमको लगता है कि यहां इसको ऐसा होना चाहिए, वहां हम गाइड करें, हम पहले उसकी च्वाइस पूछें, तुमको यही करना है. But I have to bring your notice to, एक और तर्म मैंने आजकल सोना है, बहुत ही इंप्रेसिव टर्म है, Multiple Intelligence Activities, तो यह Multiple Intelligence Activities क्या है, and what kind of activities fall under Multiple Intelligence Activities? Multiple Intelligence Activities जो होती है, कि बच्चे की लर्निंग किस धंग से है, वो किस तरह का लर्नर है, बढ़र जिसे विजुल लर्नर, और कनिस्टेटिक लर्नर, मुजिक लर्नर, मैथमेटिकल लर्नर, उसकी अलग अलग अटिचूट होती है, जैसे linguistic learner, तो वो पहाई लिखाई में पढ़ने में लिखने में जादा ध्यान देगा, जो विजवल वाला है, वो देखने में जादा करेगा, जो म्यूजिक वाला इसको रिदम में बहुत अच्छा लगा, अच्छा गाएगा, अच्छा सुनेगा, उसकी अलग टेस्ट तब ही हम उसके साथ आगे बढ़ सकते हैं. तो यह अकसर किस उमर तक उभर के आती हैं? यह यूजिली दो तीन साल के बाद से हमको परिलक्षित होने लगती हैं, देखने लगती हैं, बट इट निड़ से कीन आप्जरवेशन बाइदी पैरेंट्स.